ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। दोस्तों, देवशयनी एकादशी पर राशि के अनुसार कुछ खास उपाय आपकी किस्मत को बदल सकते हैं। आपका सोया हुआ दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल सकता है। एकादशी के दिन तुलसी की पूजा करने से, तुलसी के कुछ खास उपाय करने से भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की कृपा भी बनी रहती है। तो चलिए जानते हैं देवशयनी एकादशी के दिन राशि के अनुसार कौन से आप उपाय कर सकते हैं और तुलसी के वो कौन से उपाय हैं जो आपकी किस्मत को बदल सकते हैं। आपके घर में माँ लक्ष्मी का वास हो सकता है, आपकी आर्थिक तंगी दूर हो सकती है। साल 2023 में देवशयनी एकादशी 29 जून की रहेगी। इस दिन भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की विधिवत पूजा करने से, साथ ही एकादशी का व्रत रखने से भगवान विष्णु की कृपा बरसती है। साथ ही घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है और साधक के जीवन की सभी प्रकार की समस्याएं, सभी प्रकार के दुख और संकट दूर होते हैं। घर में सुख शांति समृद्धि आती है। दोस्तों, यदि आप भी भगवान विष्णु की कृपा चाहते हैं, घर में माँ लक्ष्मी का स्थायी वास चाहते हैं, तो देवशयनी एकादशी पर विधि विधान से भगवान विष्णु की पूजा आराधना करें। साथ ही पूजा के समय राशि के अनुसार कुछ उपाय जरूर करें। तो चलिए जानते हैं राशि के अनुसार सबसे पहला उपाय, मेष राशि के जातकों को देवशयनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को गुड़ या खीर का भोग लगाएं और इनकी खीर में तुलसी दल शामिल जरूर करें। ऐसा करने से भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं और जातक को सुख और सौभाग्य प्रदान करते हैं। वृषभ राशि के जातकों को देवशयनी एकादशी पर भगवान विष्णु को वैजयंती फूलों की माला जरूर अर्पित करें। इस उपाय को करने से व्यक्ति की आय में और उसके सौभाग्य में वृद्धि होती है, घर में महालक्ष्मी का स्थायी वास होता है। वहीं मिथुन राशि के जातकों को देवशयनी एकादशी पर पूजा के समय भगवान विष्णु को शंख में गंगा जल डालकर उनको अर्पित करें, शंख से जल अर्पित करें और साथ ही ओम नमः भगवते वासुदेवाय मंत्र का कम से कम 11 या 21 बार जाप जरूर करें। इसके अलावा कर्क राशि के जातकों की बात करें तो एकादशी तिथि पर पूजा के समय भगवान विष्णु को हल्दी की 7 गांठें जरूर अर्पित करें। इन हल्दी की गांठें अर्पित करने से घर में सुख समृद्धि आती है। साथ ही धन प्राप्ति की भी भगवान विष्णु से कामना करें। आपके घर में यदि धन की परेशानी है तो वो परेशानी दूर होगी। सिंह राशि के जातक देवशयनी एकादशी पर पूजा के समय भगवान विष्णु को पीताम्बर जरूर चढ़ाएं। ऐसा करने से जातक को भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। कन्या राशि के जातकों को भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें। साथ ही भगवान विष्णु के मंत्र ओम नमः भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। इस मंत्र के जाप से विष्णु सहस्त्रनाम पाठ करने से इंसान के सभी प्रकार के दुख और संकट दूर होते हैं। तुला राशि के जातकों को पूजा करते समय भगवान विष्णु को पीले रंग की मिठाई, पीले रंग के फूल अर्पित करें। साथ ही ओम मधुसूदनाय नमः मंत्र का जाप करें। इस मंत्र का आप कम से कम 11-21 बार जाप कर सकते हैं या अपनी इच्छा अनुसार पूरी एक माला भी आप जाप कर सकते हैं। ऐसा करने से भगवान नारायण की कृपा बरसती है। वृश्चिक राशि के जातकों को देवशयनी एकादशी के दिन जब आप पूजा करें तो उस समय भगवान विष्णु को शहद और दही अर्पित करना ना भूलें। धनु राशि के लोग भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए उनको श्रीफल अर्पित करें। मकर राशि के जातक भगवान विष्णु की कृपा दृष्टि पाना चाहते हैं, एकादशी के दिन 7 तरह के अनाजों को उनका दान करना चाहिए। साथ ही लक्ष्मी नारायण को गुड़ और खीर का भोग जरूर लगाएं।
कुंभ राशि के जातक देवशयनी एकादशी तिथि पर तुलसी माता की विधिवत पूजा करें। तुलसी में जल अर्पित ना करें, क्योंकि इस दिन तुलसी एकादशी पर भगवान विष्णु के लिए व्रत रखती हैं तो उनका व्रत खंडित होता है। लेकिन आप तुलसी के पास दिया जला सकते हैं, तुलसी की परिक्रमा आप कर सकते हैं। अगर आपके घर में तुलसी की परिक्रमा करने की जगह नहीं है तो जहाँ पर आप खड़े होकर तुलसी में जल अर्पित करते हैं उसी जगह खड़े होकर आप तुलसी की तीन, सात, ग्यारह या इक्कीस परिक्रमा आप कर सकते हैं। लेकिन तुलसी में जल अर्पित नहीं करना है, दिया आप जला सकते हैं। तुलसी को छूना नहीं है, तुलसी को तोड़ना नहीं है। साथ ही तुलसी माता का श्रृंगार आप उनको अर्पित कर सकते हैं। मीन राशि के जातक अपने भगवान विष्णु की आराधना करने के लिए, उनको प्रसन्न करने के लिए पूजा में पीले रंग के फूल, केसर, हल्दी, चंदन आदि चीज़ों से उनकी पूजा कर सकते हैं। उन ये सब चीज़ें उनको अर्पित कर सकते हैं। इसके अलावा चलिए आप जानते हैं एकादशी तिथि के दिन तुलसी के और कौन से उपाय कर सकते हैं। दोस्तों, देवशयनी एकादशी वो एकादशी है जब भगवान विष्णु सोने के लिए चले जाते हैं, यानी कि चार माह के लिए भगवान विष्णु निंद्रा में चले जाते हैं, जहाँ से चतुर्मास शुरू होता है। चतुर्मास वो समय होता है जब किसी भी तरीके के शुभ और मांगलिक कार्य करने की मनाही होती है। इन दिनों ना तो कोई शादी होती है, ना ही कोई पूजा पाठ होता है, ना ही कोई गृह प्रवेश, ना ही कोई मुंडन, कोई शुभ कार्य, शुभ चीज़ें खरीदने से मना किया जाता है। इसलिए देवशयनी एकादशी के बाद में जब कार्तिक मास की एकादशी आती है, देव उठावनी एकादशी, उसके बाद से सभी शुभ मांगलिक कार्य शुरू होते हैं। देवशयनी एकादशी साढ़ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को कहा जाता है। कई जगहों पर इसे हरिशयनी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। साल 2023 में एकादशी तिथि 29 जून की रहेगी। कुछ लोग इस दिन व्रत करते हैं। जो लोग व्रत करते हैं उन्हें एकादशी के दिन, या जो व्रत नहीं भी करते हैं तो एकादशी के दिन चावल नहीं खाने चाहिए, मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए, किसी से झूठ नहीं बोलना चाहिए, सत्य का पालन करें, सात्विक भोजन ग्रहण करें, किसी की चुगली ना करें, निंदा ना करें। इस दिन सुबह उठकर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा आराधना करें। चलिए अब जानते हैं तुलसी के कौन से उपाय करके आप भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं। देवशयनी एकादशी पर भगवान विष्णु की कृपा पाने के साथ साथ तुलसी के सामने यदि आप घी का दीपक जलाएंगे तो आपके घर में माँ लक्ष्मी का स्थिर वास रहेगा। आप 11 बार तुलसी की परिक्रमा कर सकते हैं। ऐसा करने से जीवन में सुख शांति आती है। यदि आप चाहते हैं भगवान विष्णु की कृपा आप पर बनी रहे तो आप उनको भोग में तुलसी दल जरूर शामिल करें। चाहे आप भगवान विष्णु को कुछ भी चीज़ अर्पित कर रहे हैं, उनको पंचामृत दे रहे, खाने को दे रहे हैं, या आप उनको खीर का भोग लगा रहे हैं, गुड़ का भोग लगा रहे हैं, मिठाई का भोग लगा रहे हैं, तो उसमें तुलसी दल शामिल जरूर करें, क्योंकि भगवान विष्णु की पूजा तुलसी के बिना अधूरी मानी जाती है। और इन चीज़ों में भगवान विष्णु को जब आप तुलसी दल शामिल करते हैं तो भगवान विष्णु आपसे प्रसन्न होते हैं, आपके भोग को, आपकी पूजा को स्वीकार करते हैं। दाम्पत्य जीवन में खुशियां लाना चाहते हैं तो देवशयनी एकादशी पर तुलसी को लाल चुनरी जरूर चढ़ाएं। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ देवशयनी एकादशी के दिन ये छोटे छोटे से उपाय करके जीवन की अपनी चली आ रही परेशानियों को दूर कर सकते हैं। राशि के अनुसार ये उपाय आपके जीवन में बदलाव लेकर आएंगे, आपकी किस्मत को बदल सकते हैं, आपके दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदल सकते हैं। तो चलिए मिलती हूँ नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।